नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से।
दसवीं की छात्रा को रोज छेड़ता था लखनऊ पुलिस का सिपाही। मां ने सरेराह सिखाया सबक, नौकरी भी गई। सिपाही सादत अली हाई स्कूल की एक छात्रा को दो दिन से सरेराह छेड़ रहा था। सिपाही की हरकत बढ़ी तो छात्रा ने मां को पूरी बात बताई। मां डरी नहीं और हिम्मत दिखाते हुए सिपाही को सरेराह सबक सिखा दिया। लखनऊ कैंट में पुलिस कंट्रोल लखनऊ कैंट में पुलिस कंट्रोल रूम डायल 112 का सिपाही सादत अली हाई स्कूल की एक छात्रा को दो दिन से सरेराह छेड़ रहा था। सिपाही की हरकत बढ़ी तो छात्रा ने मां को पूरी बात बताई। मां डरी नहीं और हिम्मत दिखाते हुए सिपाही को सरेराह सबक सिखा दिया। इसके लिए वह बुधवार सुबह बेटी के पीछे स्कूटी से चलने लगी। रास्ते में स्कूटी पर हेलमेट लगाए हुए आरोपी सिपाही साइकिल से जा रही उसकी बेटी से छेड़छाड़ करने लगा। बस मां ने उसका पीछा किया और उसका वीडियो बनाते हुए उससे मोर्चा ले लिया। उसे राहगीरों के साथ रोक लिया, फिर उसे पकड़ लिया। राहगीरों ने भी इस बहादुर महिला का साथ दिया और सिपाही को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। कुछ देर बाद ही मां ही इस बहादुरी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। कैंट कोतवाली में आरोपित सिपाही के खिलाफ छेड़छाड़ और पॉक्सो एक्ट में एफआईआर दर्ज की गई है। डीसीपी पूर्वी हृदय कुमार ने सिपाही को निलंबित कर दिया है। पूछने पर बोला, मेरी बेटी की दोस्त है। रंगे हाथ पकड़े जाने पर सिपाही सादत बहाने बनाने लगा। हड़बड़ाहट में छात्रा को बेटी की दोस्त बताना शुरू कर दिया। यह सुन महिला ने फटकार लगाते हुए मोबाइल से वीडियो बना लिया। बीच सड़क पर हंगामा होता देख राहगीर जुटने लगे। भीड़ देखकर सिपाही ने भागने का प्रयास किया, पर राहगीरों ने दबोच लिया। कैंट पुलिस ने आकर सादत को गिरफ्तार कर लिया है। लौटते वक्त छेड़छाड़ की। इंस्पेक्टर राजकुमार ने बताया कि ड्यूटी पीआरवी मोहनलालगंज में थी। सुबह लौटते वक्त छात्रा सहेली के साथ छेड़छाड़ की। आरोपी ने बिना अनुमति दाढ़ी भी रखी है। सादत पर पूर्व में भी एक छात्रा को परेशान करने का आरोप है। धर्म बदलने का दबाव भी डाला था, मगर शिकायत नहीं दी गई। डरे नहीं, यहाँ मांगे मदद। शोहदों से डरने की जरूरत नहीं है, डट कर मुकाबला करने की जरूरत है। पुलिस मदद को तैयार रहेगी। एडीसीपी पूर्वी अली अब्बास ने बताया कि वुमेन पावर हेल्पलाइन नंबर एक हजार नब्बे पुलिस कंट्रोल रूम पर फोन कर शोहदों के खिलाफ सूचना दी जा सकती है। खौफजदा छात्रा स्कूल तक जाने से डरने लगी। निलंबता निवासी छात्रा ने मां को बताया कि दो तीन दिन से एक सिपाही स्कूल जाते समय पीछे आ जाता है। मां से कहा कि स्कूल जाने से डर लगता है। बुधवार सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर छात्रा सहेली संग स्कूल को निकली। दोनों लोग तेलीबाग पहुंची, तभी पीछे से बिना नंबर स्कूटी लेकर सादत आ गया। बगल में स्कूटी लगाकर रोकते हुए मोबाइल नंबर देने के लिए कहा। मां ने ओवरटेक कर सिपाही को दबोच लिया।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।